दोस्तों, छत्तीसगढ़ को भाजियों का गढ़ कहा जाता है। उनमें से एक बहुत ही फेमस भाजी है लाल भाजी, जो कि गुणों की खान कहलाती है। लाल भाजी को लाल साग भी कहा जाता है और इसके पत्ते हरे होने के कारण इसे चौलाई भी कहा जाता है। इसके बहुत सारे गुण हैं, लेकिन लाल भाजी जो है अगर आप डेली खाते हैं तो इससे आपकी पथरी भी गलकर बाहर निकल जाती है। ऐसे तो लाल भाजी हर घर में बनाई जाती है, लेकिन सभी के घर में अलग-अलग तरीके से बनाई जाती है। आज आप मेरे तरीके से देखिए, बहुत टेस्टी बनेगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ एकता और आप देख रहे हैं कुकिंग logic. lal saag बनाने के लिए सबसे पहले हम भाजियों के पत्ते तोड़ लेते हैं। पत्तों के साथ साथ ये छोटी-छोटी डंठलें ज़रूर तोड़ें, क्योंकि इसमें फाइबर की मात्रा बहुत होती है, जिससे हमारा पाचन अच्छा होता है और कब्ज की शिकायत नहीं होती है। लाल भाजी को तोड़ने के बाद इसे तीन बार पानी से अच्छी तरह धो लें, क्योंकि इसमें मिट्टी बहुत होती है, और उसके बाद इसे बारीक-बारीक चॉप कर लें। इसके साथ हम एक आलू भी इसमें डालेंगे, अगर आप चाहें तो दो भी डाल सकते हैं, और उसे बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेते हैं। अब हम एक कढ़ाई ले लेते हैं और उसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। यहाँ पर आप सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। फिर हम डालेंगे आधी चम्मच राई, राई आप ज़रूर डालें, और आधी चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग। इसके बाद हम डालेंगे चार से पाँच लाल खड़ी मिर्च और दो से तीन हरी मिर्च। लाल खड़ी मिर्च आप ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है भाजी में। इसके बाद हम डाल लेते हैं लहसुन, जो बारीक काट कर डाला है। ठंड में हमें लहसुन अदरक ज़रूर खाना चाहिए, इसलिए आप ज़रूर डालें। इसके बाद एक प्याज बारीक काट कर हम इसमें डाल लेते हैं और इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ एक मिनट के लिए हमें भूनना है। और उसके बाद जो आलू काट कर हमने रखे थे वो इसमें डालकर हम पका लेते हैं। लाल भाजी में विटामिन ए, सी और के भरपूर मात्रा में होते हैं, इसलिए इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। अब हम आलू को पाँच मिनट के लिए ढककर पका लेते हैं। तब तक हम चार टमाटर लेते हैं, जिसमें से तीन टमाटर को हम बारीक चॉप करेंगे और एक टमाटर को बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेंगे। टमाटर थोड़े ज़्यादा हम इसमें डालते हैं, जिससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, आलू भी गल चुके हैं। अब हम इसमें लाल भाजी जो हमने बारीक बारीक चॉप कर कर रखी थी उसे डाल लेते हैं। लाल भाजी में protein, magnesium, phosphorus, folate, riboflavin और कैल्शियम भी पाए जाते हैं, जिसके कारण हम बहुत सी बीमारियों से बचे रहते हैं। तो चलिए अब हम इसमें डाल लेते हैं बारीक कटा हुआ अदरक। लाल भाजी में कैल्शियम होने के कारण ये हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है। प्रेग्नेंट लेडी को लाल भाजी जरूर खाना चाहिए, क्योंकि इसमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है और बच्चों का विकास इससे बहुत अच्छा होता है। विटामिन ए की अधिकता होने के कारण ये आंखों के लिए भी बहुत अच्छी होती है, साथ ही साथ ये डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करती है।
चलिए अब हम इसमें जो बारीक काट कर हमने टमाटर रखे थे वो डाल लेते हैं और दो मिनट इसे गलाने के बाद जो बड़े टमाटर रखे थे उसे भी डाल लेंगे। लाल भाजी खून में इंसुलिन के लेवल को कंट्रोल करती है, जिसके कारण ये शुगर को बढ़ने नहीं देती। अगर आपको एनीमिया की शिकायत है या खून की कमी की शिकायत है तो लाल भाजी ज़रूर खाएं। इसका लाल रंग इसीलिए होता है क्योंकि इसमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है, इसलिए अगर आपको एनीमिया की शिकायत है तो आप लाल भाजी ज़रूर खाएं। टमाटर अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल लेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक की मात्रा यहाँ पर आपको कम रखनी है। जैसे भिंडी में थोड़ा सा भी ज़्यादा डालें तो नमक ज़्यादा हो जाता है, वैसे ही भाजी पकने के बाद बिल्कुल थोड़ी सी हो जाती है, इसलिए नमक बहुत कम डालना है हमें। इसके बाद हम डाल लेते हैं पौना चम्मच के करीब धनिया, थोड़ी सी लाल मिर्च, इसे स्किप भी कर सकते हैं, और बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी। अब सभी मसालों का हम अच्छी तरह इसमें मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसे ढककर दो मिनट के लिए हम पकाएंगे जब तक कि टमाटर न गल जाए। अगर आपको त्वचा में दांत, खाज, खुजली की समस्या है तो लाल भाजी को पीसकर उसे उस जगह पर लगाइए तो आपकी वह समस्या बहुत जल्दी दूर हो जाएगी। ये देखिए टमाटर गल चुके हैं। अब हमने जो बड़े-बड़े टुकड़े टमाटर के काटे थे उसे हम इसमें डाल लेते हैं और बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे, सिर्फ एक मिनट के लिए इसे ढककर पकाएंगे ताकि थोड़े से ये गल जाएं। सर्दियों के दिनों में लाल भाजी भरपूर मात्रा में मिलती है, इसलिए अगर पॉसिबल हो तो डेली अपनी डाइट में इसे शामिल करें। थोड़ा सा हम डाल लेते हैं मैगी मसाला इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए। ये देखिए भाजी बिल्कुल तैयार है। आप खुद भी खाइए, बच्चों को भी दीजिए और बुजुर्गों को भी दीजिए। भाजी बहुत फ़ायदेमंद है। आपको घुटने में दर्द की समस्या हो या बालों की झड़ने की समस्या हो, इसे खाइए, समस्या बिल्कुल दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। अगर आप इस तरीके से लाल भाजी बनाते हैं तो भाजी टेस्टी भी बनेगी और इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू भी बनी रहेगी, क्योंकि हमने इसे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाया है। कभी भी भाजी बनाते समय आप ध्यान रखें कि उसे बहुत ज़्यादा देर तक ना पकाएं, नहीं तो उसमें न्यूट्रिशन नहीं बचता है। तो चलिए इसी के साथ हम मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.